आज दोस्तों मैं आपसे बात करूंगा जत्रोफा के पौधे के बारे में। ये सामने आप जो मेरे प्लांट देख रहे हैं, जत्रोफा का पौधा कहते हैं इसे, और ये काफ़ी पॉपुलर प्लांट है। काफ़ी लोग एक फेंस प्लांट के तौर पे इसको ग्रो करते हैं अपने घर के सामने, और इसमें ब्राइट कलर के, ये रेड कलर के फूल खिलते हैं। अभी तो ये कली आई है, जब ये फूल पूरा ब्राइटली खिल जाता है तो काफ़ी सारे छोटे छोटे रेड कलर के फूल आपने आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो इसके बारे में ही कुछ ऐसी टिप्स मैं शेयर करूंगा जो अगर आप अपने जत्रोफा के प्लांट में फॉलो करेंगे तो बहुत अच्छी तरीके से आपका प्लांट ग्रो करेगा और फ्लावरिंग भी करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। मेरा नाम अक्षय और मैं सब लोग का the right gardening YouTube channel में स्वागत करता हूँ। देखिए, जत्रोफा का जो प्लांट है, इसका जो ओरिजिन है, ये ऐसे एरियाज में ग्रो होता है जहाँ पे लो रेनफॉल होती है। तो इसमें जाहिर सी बात है ये एक श्रब की तरह भी ग्रो किया जाता है, ये एक ट्री की तरह भी ग्रो हो जाता है और एक ये छोटे प्लांट की तरह भी ग्रो हो जाता है। ये आप अगर देखेंगे, ये वाला प्लांट मेरा आठ इंच के मिट्टी के गमले में लगा हुआ है। अगर यही प्लांट मैं ज़मीन में लगा दूं तो एक छोटे पेड़ की तरह ये शेप ले लेता है और उसमें बहुत सारे जत्रोफा के फूल आते हैं। तो अगर आप एक फेंस वाला प्लांट ढूंढ रहे हैं, आप हेज करना चाहते हैं, तो जत्रोफा एक काफ़ी अच्छा प्लांट है और उसमें काफ़ी फूल भी आते हैं। और क्योंकि इसकी ऑलमोस्ट सारी चीज़ें, पत्तियां, फूल और जो डंडियां हैं वो सारी ही पॉइजनस होती हैं, तो जो जानवर होते हैं वो भी इनको, इन पे फीड नहीं करते, इनको प्लांट्स को ख़राब नहीं करते, क्योंकि ये प्लांट एक पॉइजनस प्लांट है। तो मेक श्योर करिए कि आपका जो बच्चे हैं और आपके जो पेट्स हैं वो इस प्लांट के साथ अगर छुएं, इन प्लांट को अगर छुएं तो अच्छे से हाथ धो लें और इसका कोई भी पार्ट खाएं ना, कोई भी पार्ट कंज्यूम ना करें, चाहे वो पेट्स हों चाहे वो आपके बच्चे हों। तो अब बात कर लेते हैं इसकी ग्रोथ एंड केयर के बारे में। देखिए, जत्रोफा का ये वाला जो प्लांट है ये मैं नर्सरी से लेके आया था, काफ़ी पुराना पौधा है ये मेरा। इसमें मैं रेगुलरली प्रूनिंग भी करता रहता हूँ, इसलिए अभी ये एक ब्रांच इसकी ग्रो हो रही है। आपने देखा होगा यहाँ पे एक कट लगा हुआ है और एक इससे पहले छोटा कट यहाँ पे भी है। तो ये एक मेरा काफ़ी पुराना प्लांट है, दो कट्स इसमें मैं लगा चुका हूँ इसके ग्रोथ सीजन के दौरान, और अब ये काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहा है। ये देखिए कितनी लंबी हाइट इसने निकाल ली है। तो इसकी मिट्टी की अगर मैं बात करूं तो इसका जो पॉटिंग मिक्स मैंने बनाया हुआ है वो मैंने बनाया है चालीस परसेंट गार्डन सॉइल, चालीस परसेंट कोई भी पार्क की मिट्टी या नॉर्मल बालू मिट्टी आप नर्सरी से लेके आ सकते हैं। आप इसमें तीस परसेंट मिला लीजिए वर्मी कंपोस्ट, आप इसमें बाकी तीस परसेंट मिला लीजिए कोकोपीट। अब ये अच्छे से जो कॉम्पोस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, जो ये जो ये पॉटिंग मिक्स मैंने आपको बताया है, इसको आप अच्छे से मिक्स करिए और अपने मनचाहे गमले में इसको प्लांट को लगा दीजिए। मैंने ये आठ इंच का मिट्टी का गमला यूज़ किया है, आप सीमेंट का गमला भी यूज़ कर सकते हैं, प्लास्टिक के गमले में भी ये प्लांट अच्छी तरीके से चल जाता है। अब बात करता हूँ इसकी लाइट की कंडीशंस के बारे में। देखिए, मैंने जत्रोफा के इस प्लांट को ऐसी लोकेशन पे रखा हुआ है जहाँ पे इसमें ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट पड़ती है। वैसे ये डायरेक्ट सनलाइट में भी ग्रो कर जाता है, इसकी वाटरिंग रिक्वायरमेंट्स वैसे कम होती है, एक ड्रॉट टॉलरेंट प्लांट होता है, तो इसलिए हाई लाइट या बहुत ही तेज सनलाइट वाली लोकेशंस पे ये प्लांट सर्वाइव कर जाता है। लेकिन कोशिश करिए कि इसको ऐसी लोकेशन पे ग्रो करे जहां पे ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट आती हो, तेज धूप इस पे ना पड़े, क्योंकि जो चिलचिलाती दोपहर की धूप अगर इस प्लांट में पड़ेगी तो ये थोड़ा सा मरने के खतरे बढ़ जाते हैं। मेरे पास जिस लोकेशन में मैंने इसको रखा हुआ है वो सुबह की डेढ़ से दो घंटे की धूप इस प्लांट को मिल पाती है, इसलिए शायद ये काफ़ी अच्छे तरीके से चल रहा है। तो ये लोकेशन इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब बात करता हूँ इसकी वाटरिंग कैसी होनी चाहिए। देखिए लो वाटरिंग प्लांट है जत्रोफा का जो पौधा है, इसमें अगर आप रेगुलरली पानी नहीं भी देंगे तो भी चलेगा, फ्लावरिंग करता रहेगा, ग्रोथ करता रहेगा, इसमें कोई बहुत ज़्यादा इशू वाटरिंग की वजह से नहीं आता। लेकिन आपको एक शेड्यूल बनाना पड़ेगा। इस प्लांट को मैं हफ्ते में दो बार पानी देता हूँ, हर तीन चार तीन या चार दिन के गैप में इसको पानी देता हूँ और अच्छे से मैं पानी इसको दे देता हूँ जब भी इसकी वाटरिंग की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये एक शेड्यूल आप अपने प्लांट में बनाइए, खुद एक्सपेरिमेंट करिए कब आपके प्लांट को वाटरिंग की नीड हो सकती है और कब आपका प्लांट थोड़ा सा मिट्टी जो है उसकी वो सूख रही है, तब आप इसको पानी दे सकते हैं। डेली इसको वाटरिंग देने का कोई फायदा नहीं है, ये प्लांट उल्टा खराब हो जाएगा अगर आप इसको डेली वाटरिंग करते हैं तो। फर्टिलाइजर की अगर मैं बात करूं तो जत्रोफा के प्लांट में ऐसे कुछ खास फर्टिलाइजर की भी जरूरत नहीं होती, काफी हार्डी प्लांट है, अपने आप ही इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। लेकिन अगर आप इसमें एक बैलेंस फर्टिलाइजर डालें तो इसकी जो ग्रोथ है वो काफी अच्छी तरीके से बूस्ट हो जाएगी। तो कोई भी उन्नीस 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 या बीस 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 रेशो का बैलेंस्ड एनपी के फर्टिलाइजर आप इसमें हर पंद्रह से बीस दिन में दे सकते हैं। इसमें डीएपी के ग्रैन्यूल्स भी आप दे सकते हैं। और अगर आप ऑर्गेनिक खाद की बात करें तो जैसे कि मैंने पॉटिंग मिक्स बनाते हुए आपको बताया कि आप वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं, दो से तीन महीने एक बार आप एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट इसमें डाल दीजिए। और अगर आप लिक्विड ऑर्गेनिक खाद की बात करते हैं तो आप लिक्विड सीवीड एक्सट्रैक्ट दे सकते हैं, हर पंद्रह से बीस दिन में इसको आप रेगुलरली दे सकते हैं अपने फर्टिलाइजेशन शेड्यूल में, कोई इसमें इशू नहीं आएगा, प्लांट काफ़ी अच्छी तरीके से चलता रहेगा। इसमें अब बीमारियों की बात कर लेते हैं, किस तरीके के कीड़े मकोड़े इस पर अटैक करते हैं। अभी तक इस प्लांट में कोई कीड़े मकोड़ों का अटैक नहीं हुआ है, मेरा प्लांट ये काफ़ी अच्छा चल रहा है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ओवर वाटरिंग की वजह से रूट रॉट हो सकता है, फंगल इन्फेक्शन जड़ों में लग सकते हैं, बाकी और इस, इस प्लांट में किसी तरीके का अटैक मैंने होते हुए अभी नहीं देखा। जनरली लोग कहते हैं कि उनके जत्रोफा के पौधे में स्पाइडर माइट्स का अटैक हुआ है, व्हाइट फ्लाइज का अटैक हुआ है, लेकिन अभी तक इस प्लांट में कोई अटैक मेरा नहीं हुआ और ये हेल्दी चल रहा है। अगर आपको अटैक्स बचाने हैं आपके जत्रोफा के प्लांट में तो पॉटिंग मिक्स बनाते टाइम आप थोड़ी सी नीम की खल पॉटिंग मिक्स में डाल सकते हैं। ये एक ऑर्गेनिक फंजीसाइड और पेस्टिसाइड की तरह काम करती है, पेस्ट रेपेलेंट की तरह काम करती है, ताकि किसी भी तरीके का फंगल अटैक आपके पौधे के जड़ों में ना हो। और अगर आप ऊपर से अपने प्लांट को सेव करना चाहते हैं तो एक नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट आता है, नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट आप स्प्रे कर सकते हैं हर पंद्रह से बीस दिन में रेगुलरली अपने प्लांट में, क्योंकि और ये कंप्लीटली ऑर्गेनिक है, नीम के नीम के प्लांट के एक्सट्रैक्ट से ये बना होता है और कंप्लीटली ऑर्गेनिक है और आप इसमें बेफिक्र होकर यूज़ कर सकते हैं। मैं खुद इस प्लांट में पंद्रह से बीस दिन में नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट स्प्रे करता हूँ और उसकी वजह से कोई भी इसके प्लांट में ऊपर जो है अटैक अभी तक नहीं हुआ है। तो आप भी यूज़ कर सकते हैं, बॉटल पे इंस्ट्रक्शंस टू यूज़ होते हैं और आसानी से फॉलो किए जा सकते हैं। तो ये कुछ जो टिप्स मैंने आपको बताई हैं जत्रोफा के पौधे के बारे में, आप अपने प्लांट में फॉलो करिए और मुझे बताइए आपका प्लांट कैसे ग्रो कर रहा है। अगर आप ऑलरेडी जत्रोफा के प्लांट को ग्रो कर रहे हैं तो अपना एक्सपीरियंस भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ताकि बाकी लोग आपसे कुछ सीख सकें। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ SUBSCRIBE का बटन दबाना ना भूलें ताकि मैं रेगुलरली ऐसी पौधों की वीडियो आपके पास लेके आता रहूँ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए friends. Thank you, good bye.